दोस्तों, इससे पहले कि मैं आप लोगों को बताऊं कि एज अ graphic designer आप अपना पहला क्लाइंट कैसे ढूंढ सकते हैं, मैं आपको आज एक सच बताना चाहता हूं। और वो सच ये है कि दोस्तों, सिर्फ फोटोशॉप या फिर कैनवा जैसे टूल्स को सीखकर आप लोग graphic designer नहीं बन सकते। अगर आप एक डिजाइनर अपने आप को मानते हैं दोस्तों, तो आपके अंदर आर्टिस्टिक सेंस होना चाहिए, आपको कलर कॉम्बिनेशन की समझ होनी चाहिए, आपके अंदर इतनी डिजाइनिंग स्किल्स होनी चाहिए कि फोटोशॉप और कैनवा के बगैर भी नॉर्मल एक पेपर के ऊपर आप एक बहुत अच्छा डिजाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो ही दोस्तों आप लोग graphic designer बन सकते हैं। नहीं तो दोस्तों आपको इन सारी चीजों में ज्यादा टाइम वेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। आपको जल्दी से जल्दी प्रोफेशन अपना चेंज कर लेना चाहिए। ये एक सच्चाई है दोस्तों जो आपको अब समझ लेनी चाहिए। अगर आप मानते हैं कि आप एक graphic designer हैं और मेरी इस बात से अग्री करते हैं कि सिर्फ फोटोशॉप या फिर कैनवा सीखने से कोई डिजाइनर नहीं बनता, तो भी इस वीडियो को आगे देखिए, नहीं तो अभी इस वीडियो को बंद करके दूसरे वीडियो पर स्विच हो जाइए। दोस्तों, आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब कि आप इंटरेस्टेड हैं, तो ठीक है, मैं जल्दी से वो तरीका आपको बताता हूं कि किस तरीके से आपको अपना पहला client as a graphic designer मिलेगा। बट उससे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि यूट्यूब आपको ऐसा ही वैल्यूएबल कंटेंट डेली बेसिस पर रिकमेंड करता रहे। तो दोस्तों, ये तरीका जो मैं बताने वाला हूं, इसके अंदर आपको जरूरत पड़ेगी एक बहुत ही फेमस वेबसाइट की, और उस वेबसाइट का नाम है यूट्यूब। अब आप कहेंगे कि यार हमने लिंक्डइन से तो सुना था, हम यूट्यूब से कैसे क्लाइंट ढूंढेंगे? तो उसका तरीका दोस्तों मैं आपको जल्दी से बताता हूं। यूट्यूब के ऊपर देखिए दोस्तों, हम सब जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो कि रेगुलरली कंटेंट अपलोड करते हैं। सोच के देखिए कि उनको कितनी ज्यादा नीड होगी graphic designer की अपने थंबनेल्स क्रिएट करने के लिए, इसके अलावा और भी दूसरे मार्केटिंग प्रमोशंस के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है यूट्यूब के ऊपर। वहां जाके दोस्तों अपनी पसंद का कोई भी कीवर्ड डालिए और उससे रिलेटेड क्रिएटर्स को ढूंढना शुरू कर दीजिए। अब इसके अंदर दोस्तों आपको मेनली जो है 3 स्टेप्स फॉलो करने हैं, जो कि अब मैं आपको बताऊंगा। पहला स्टेप है, ऐसे क्रिएटर्स को ढूंढिए जिनके सब्सक्राइबर ना तो बहुत कम है और ना ही बहुत ज्यादा है। मैं रिकमेंड करूंगा दोस्तों कि आप 40 से 50 हजार का जो विंडो है वो पकड़ के चलिए। अगर किसी के पास 40 से 50 हजार के अराउंड सब्सक्राइबर्स हैं तो ये वो स्टेज यानी कि उस क्रिएटर की जिंदगी में आ चुका है कि जिस स्टेज में वो अपने काम को आउटसोर्स करना शुरू करेगा, और इस वक्त बहुत ज्यादा चांसेस है कि वो आप जैसे फ्रीलांसर को ढूंढ रहा होगा। तो इस तरह की क्रिएटर्स की लिस्ट निकाल लीजिए, उनको देख लीजिए, उनके अबाउट सेक्शन में जाके उनका जो है ईमेल एड्रेस निकाल लीजिए, या फिर अबाउट सेक्शन नहीं तो उनके डिस्क्रिप्शन में जाके उनका ईमेल एड्रेस निकाल लीजिए, और इस तरह से अपनी ईमेल लिस्ट तैयार कर लीजिए उन क्लाइंट्स को अप्रोच करने के लिए। ये दोस्तों हो गया पहला स्टेप। दूसरा स्टेप है दोस्तों, इन सारे क्रिएटर्स के अंदर हमें ये चीज देखनी पड़ेगी कि किस क्रिएटर की पेइंग कैपेसिटी अच्छी है। पेइंग कैपेसिटी का मतलब होता है दोस्तों, ये देखिए कि ये क्रिएटर जिसको आप अप्रोच कर रहे हैं वो इस लायक भी है कि वो आपको पैसे दे पाएगा, वो आपको अच्छे पैसे दे पाएगा। ये कैसे पता लगेगा? ये आपको ऐसे पता लगेगा कि उसका डिस्क्रिप्शन देखिए, उसका वीडियो देखिए, अगर उसने कोई स्पॉन्सरशिप उठा रखी है या फिर वो कोई जॉब भी करता है वीडियोस क्रिएट करने के साथ साथ, तो इसका मतलब है कि उसके अंदर अच्छी खासी कुव्वत है आपको पैसा देने की। इस तरह से दोस्तों फिल्टर आउट करके आपको लीड्स की लिस्ट निकालनी है यूट्यूब से। अब दोस्तों आपके पास लीड्स की लिस्ट आ चुकी है, आपके पास क्लाइंट्स की लिस्ट आ चुकी है। अब अगला स्टेप आता है दोस्तों कोल्ड ईमेलिंग का। लेकिन कोल्ड ईमेल करने से पहले एक बहुत ही अच्छा पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा, और वो पॉइंट ये है कि आपको क्या करना है, उनके वीडियोस को देखना है और उसके किसी वीडियो का थंबनेल रीडिजाइन करके उसको भेजना है। मतलब किसी वीडियो का थंबनेल जो आपको पसंद नहीं आ रहा है उससे उसका ज्यादा अच्छा अट्रैक्टिव थंबनेल जो है वो क्रिएट करना है। क्योंकि दोस्तों मैं पहले ही बता चुका हूं आपको वीडियो के शुरू में कि आप एक आर्टिस्ट हैं और आप उससे बेटर थंबनेल तो क्रिएट कर ही सकते हैं। जो भी थंबनेल आपको पसंद नहीं आ रहा है उससे बेटर थंबनेल तो क्रिएट इजीली कर सकते हैं। वो थंबनेल क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद एक बढ़िया सा दोस्तों कोल्ड ईमेल बनाइए। अब कोल्ड ईमेल आपको कैसे लिखना है इसके लिए दोस्तों मैंने ऑलरेडी बात कर रखी है अपने एक वीडियो में, जाके इस वीडियो को दोस्तों जरूर देखिए और इन स्टेप्स को फॉलो करके उसको एक बढ़िया सा कोल्ड ईमेल जो है बना के भेजिए। जब आप ऑलरेडी उसको उसके वीडियोस का एक थंबनेल रीडिजाइन करके रिक्रिएट करके भेजेंगे तो आपके ऊपर उसका ट्रस्ट दोस्तों ऑटोमेटिकली बन जाएगा। उसके बाद आपको जो स्टेप्स मैंने कोल्ड ईमेल वाले अपनी वीडियो में बताए थे वो सारे फॉलो करने हैं और उसको जो है अप्रोच करना है, that's it. ये एक तरीका है दोस्तों जिसके थ्रू आप अपना पहला क्लाइंट बहुत इजीली ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए जो है ढूंढ सकते हैं। ये मेथड आपको कैसा लगा दोस्तों जल्दी से कमेंट में मुझे बताइए। अगर आपकी कोई और रिक्वायरमेंट है, कोई और सवाल है तो वो मुझे जल्दी से कमेंट में बताइए। जरा से भी वैल्यू दोस्तों अगर इस वीडियो से मिली है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए to never miss any valuable update. मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए stay safe and keep learning.